Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 7 दिसंबर 2020 और आज के डेट के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और उसके बाद है क्विज, तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज की पहली news है, vice president Venkaiah Naidu releases postage stamp in honour of former prime minister Inder Kumar Gujral. उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदर कुमार गुजराल जी के सम्मान में डाक टिकट जारी किया है। तो ये है जो डाक टिकट जारी किया गया है सम्मान में, आई के गुजराल जी के जवाब, सम्मान में। और ये जो आई के गुजराल जी थे ये भारत के ट्वेल्थ प्राइम मिनिस्टर थे, बारहवें प्रधानमंत्री थे और उसके साथ ही ये फ्रीडम फाइटर भी थे। और बात करें इनके कार्यकाल की तो ये भारत के प्रधानमंत्री के रूप में अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे से लेकर मार्च उन्नीस सौ अंठानवे तक कार्य पे रहे। उसके अलावा आई के गुजराल जी का जन्म जो है ये झेलम में हुआ था, जो कि अब पाकिस्तान में है। जन्म हुआ था 1919 में और इनकी मृत्यु हुई थी 2012 में लंग इन्फेक्शन की वजह से। ओके, नेक्स्ट news है, Gitanjali Rao becomes first ever Times kid of the year. Gitanjali Rao Time magazine की पहली, अ, किड ऑफ द ईयर बनी है। तो आपने सुना होगा जो टाइम मैगजीन है काफ़ी ज़्यादा फेमस मैगजीन है, तो इन्होंने अभी हाल ही में अपना सबसे पहली बार किड ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है ये जारी किया है। और किड ऑफ द ईयर बनी है गीतांजलि राव। गीतांजलि राव जो है ये इंडियन अमेरिकन यंग साइंटिस्ट हैं और उसके साथ ही इन्वेंटर हैं। इनकी उम्र है 15 साल और इन्हें लगभग 5000 नॉमिनीज के बीच में सेलेक्ट किया गया है। और इन्हें सेलेक्ट क्यों किया गया है तो इन्होंने एक ऐप डेवलप किया है, टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है कि अलग-अलग तरह के इशू जैसे कि साइबर बुलिंग के खिलाफ लड़ाई में, ओपियोइड के एडिक्शन और जो, अ, गंदा पानी होता है, कंटामिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर, इसको, अ, इसको टैकल करने के लिए, इसके खिलाफ लड़ने में उन्होंने टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ऐप डेवलप किया है। तो इसी कारण से इन्हें किड ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। किसके द्वारा? टाइम्स मैगजीन के द्वारा। और ये सबसे पहली बार किड ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है टाइम मैगजीन के द्वारा। नेक्स्ट news है, Majerhat bridge in Kolkata named Jai Hind bridge to mark Netaji one twenty fifth birth anniversary. Kolkata में माजेरहाट पुल को, अ, नेताजी की 150वीं जयंती के अवसर पर जय हिंद पुल का नाम दिया गया है। तो 23 जनवरी को, ये पॉइंट याद रखिएगा, हर साल 23 जनवरी को, अ, जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी थे उनकी एनिवर्सरी मनाई जाती है। और 2021 में इनकी वन ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पड़ेगी, तो उसी दिन को मार्क करने के लिए जो, अ, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी जी, उन्होंने डिसाइड किया है कि अभी जो नई माजेरहाट ब्रिज बनी है कलकत्ता में, उसका नाम रखा जाएगा जय हिंद ब्रिज। ओके, तो 2018 में जो वहाँ पे पुरानी ब्रिज थी वो कोलैप्स हो गई थी और अभी उसी जगह पे, उसी पुराने ब्रिज की जगह पे नई ब्रिज बनाई गई है, जिसका नाम दिया जाएगा जय हिंद ब्रिज। इस ब्रिज की लंबाई है 650 मीटर की और ये कनेक्ट करेगी कोलकाता के सेंट्रल पार्क को साउथ वेस्टर्न जो सबर्ब एरियाज़ हैं बाला के, वहाँ से कोलकाता के सेंट्रल पार्क को कनेक्ट करेगी। इसके अलावा वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी, गवर्नर हैं जगदीप धानकर और कैपिटल है कोलकाता। नेक्स्ट न्यूज़ है, two new post in the Indian Army have been approved. Deputy Chief of Military Operations and Strategic Planning and the second is Director General of Information Warfare. तो अभी हाल ही में भारतीय सेना में दो नए पद स्वीकृत किए गए हैं। कौन-कौन से हैं? पहला पद है सैन्य संचालन और रणनीतिक योजना के उप प्रमुख और दूसरा पद है सूचना युद्ध के महानिदेशक। और जो अप्रूवमेंट है ये दिया गया है डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से, रक्षा मंत्रालय की तरफ से। तो लेफ्टिनेंट जनरल परमजीत सिंह जो हैं ये पहले deputy chief of military operation and strategic planning बनेंगे। ओके, कौन? लेफ्टिनेंट जनरल परमजीत सिंह, और ये सबसे पहले होंगे इस पद पे आने वाले, इसलिए इनका नाम जरूर याद रखिएगा। ओके, इनका रोल होगा इंडियन आर्मी में स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का, मिलिट्री इंटेलिजेंस का, मिलिट्री ऑपरेशन और उसके साथ ही ऑपरेशनल लॉजिस्टिक का। इसके अलावा जो दूसरा पद है सूचना युद्ध के महानिदेशक का, यानी director general of information warfare, इनका रोल होगा, अ, हाइब्रिड वॉरफेयर में, फ्यूचर बैटल फील्ड में और जो सोशल मीडिया रियलिटीज़ हैं उन पे। ओके, तो इन चीज़ को कवर करेंगे director general of information warfare, और इन पे अभी नाम नहीं दिया गया है कि इस पद पे कौन नियुक्त होंगे। और जो पहला पद था deputy chief of military operation and strategic planning, इस पद पे आएंगे lieutenant general Paramjit Singh. Next news है, Karnataka Vikas Grameen Bank launched Krishi overdraft scheme for farmers. Karnataka Vikas Grameen bank ने किसानों के लिए कृषि ओडी ओ योजना, ओडी योजना यानी कि ओवरड्राफ्ट योजना शुरू की है। तो इस स्कीम के अंदर में जो कर्नाटका विकास ग्रामीण bank है ये किसानों को ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी देगा, अ, जो भी उनके किसान की जो लैंड है उसके वैल्यू के बेसिस पे। ओके, तो अगर इरिगेटेड लैंड है यानी जहाँ पे, अ, फसल होती हैं ऐसी लैंड है तो वहाँ पे मैक्सिमम 1.5 लाख तक का ओडी दिया जाएगा। और जो ड्राई लैंड है यानी जो सूखा एरिया है वहाँ पे जो लैंड है उन पे मैक्सिमम 1 लाख तक का ओवरड्राफ्ट दिया जाएगा। और इस फैसिलिटी से जो भी, अ, अमाउंट या कैपिटल मिलेगा फार्मर्स को, उसका फार्मर्स यूज़ कर सकते हैं, जो भी उनकी मशीनरी है उनको मेंटेनेंस करने में, उनके इक्विपमेंट्स को मेंटेन करने में। उसके अलावा जो उनकी मशीनरी अगर ख़राब है तो उसको रिपेयर या रिप्लेस कर सकते हैं। उसके अलावा उनके एग्रीकल्चर के लिए रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ उन्हें करनी है तो उस पैसों से वो कर सकते हैं। इसके अलावा जो उन्होंने प्राइवेट लोन लिए हैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए, उसको भी इसी अमाउंट से वो रीपे कर सकते हैं।
जो कर्नाटका विकास ग्रामीण bank है, इसका हेडक्वार्टर है धारवाड़ कर्नाटका में और चेयरमैन है P Gopi Krishna. Next news है International Labour Organization has released global wage report 2020-21 wages and minimum wages in the time of COVID 19। तो अभी हाल ही में जो आईएलओ है यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, उन्होंने अपनी ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2020-21 जारी की है। रिपोर्ट का नाम है पूरा ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2020-21 wages and minimum wages in the time of COVID 19। तो ये इस सीरीज़ की सातवीं रिपोर्ट थी और इस रिपोर्ट में मेनली ये दर्शाया गया है कि जब कोविड नाइन्टीन का क्राइसिस चल रहा है तो इस टाइम पे आप सभी को पता है कि जो काम है, वर्किंग आवर्स हैं, काफ़ी ज़्यादा कम हो गए हैं। तो इस कारण से सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा है ये वीमेंस पे और जो कम आमदनी वाले वर्कर्स थे, लोअर पेड वर्कर्स थे, उन पे सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है इस चीज़ का। इसके अलावा इस रिपोर्ट में जो भी अलग-अलग कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर पेंडेमिक का क्या प्रभाव पड़ा है, वहाँ पे क्या काम हो रहा है और वहाँ पे जो वेजेस दिए जाते हैं काम पे उन पे कितना प्रभाव पड़ा है पेंडेमिक का, इन सब चीज़ों को कवर किया गया है। और ये भी बताया गया कि पेंडेमिक के कारण कौन-कौन से एरिया हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, तो होलसेल और रिटेल ट्रेड में और उसके अलावा एकोमोडेशन और फूड सर्विसेज में सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा है पेंडेमिक का। इसके अलावा रिपोर्ट में भारत के बारे में बात की गई है तो भारत में जो फॉर्मल वर्कर्स हैं उनकी जो वेजेस हैं ये इनमें साढ़े तीन परसेंट यानी थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट का जो गिरावट है ये देखा गया है। उसके अलावा जो इनफॉर्मल वर्कर्स हैं उनका जो वेज है इसमें बाईस दशमलव छः प्रतिशत की गिरावट देखी गई है। और रिपोर्ट को जारी किया है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने। यहाँ के डायरेक्टर जनरल हैं गाय राइडर और इसका हेडक्वार्टर है जिनीवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट है V Muraleedharan address the sixth India C L M V business conclave. V Muraleedharan ji ने छठवें भारत सी एल एम वी व्यापार सम्मेलन को संबोधित किया है। तो सबसे पहले ये जानिए वी मुरलीधरन कौन है। तो वी मुरलीधरन जी भारत के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ ये कि भारत और सी एल एम वी की बिजनेस कॉन्क्लेव थी, तो भारत तो आपको समझ में आ गया। सी एल एम वी क्या है, तो ये ग्रुप है कंट्रीज़ का जो है Cambodia, Lao P D R, Myanmar और वियतनाम। तो इन कंट्रीज़ के ग्रुप को कहा गया है शॉर्ट में सी एल एम वी। तो भारत और सी एल एम वी के बिजनेस काउंसिल की अभी छठी मीटिंग हुई है और इसी मीटिंग को संबोधित किया है भारत के मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो हैं एक्सटर्नल अफेयर्स के वी मुरलीधरन जी ने। और ये जो कॉन्क्लेव है इसको ऑर्गेनाइज कराया गया था सी आई आई के द्वारा, यानी कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, और उनके साथ ही डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के द्वारा।
और यहाँ पे चीफ गेस्ट के रूप में यूनियन मिनिस्टर जो है भारत के कॉमर्स और इंडस्ट्री के पीयूष गोयल जी, वो उपस्थित रहे। ओके, और इसका ऑब्जेक्टिव था जो भारत है और जो C L M V countries हैं, इन दोनों के बीच में जो भी इनके संबंध हैं उनको मजबूत करना और कोऑपरेशन को बढ़ाना। ओके, बात करें सी आई आई की तो फुल फॉर्म है confederation of Indian industry, president है उदय कोटक और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट news है Asian Development Bank approved 190 million dollar loan for the Bengaluru smart energy efficient power distribution project. तो अभी हाल ही में एशियाई विकास bank ने Bengaluru smart energy efficient power distribution project के लिए 190 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। ओके, तो ये दो पार्ट में ये लोन सैंक्शन किया जाएगा, जिसमें से एक पार्ट है 100 मिलियन डॉलर का जो कि होगा सॉवरेन गारंटी वाला, यानी पब्लिक सेक्टर के लिए, और दूसरा है 90 मिलियन डॉलर का जो कि बिना सॉवरेन गारंटी का होगा, ये है प्राइवेट सेक्टर के लिए। और ये लोन अप्रूव किया जा रहा है Bengaluru electricity supply company limited के लिए। ओके, तो ये जानिए कि सोवरेन और नॉन सॉवरेन गारंटी क्या होती है। तो जो सोवरेन लोन होते हैं, ओके, इनकी जो गारंटी है इसकी गवर्नमेंट जो होती है कंट्री की, वो गारंटी लेती है इस लोन की। उसके अलावा जो नॉन सॉवरेन लोन्स होते हैं इसकी जो गवर्नमेंट होती है कंट्री की, वो कोई भी गारंटी नहीं लेती है। तो ये डिफरेंस होता है सॉवरेन और नॉन सॉवरेन लोन में। तो 100 मिलियन सॉवरेन लोन रहेगा 100 मिलियन डॉलर, और 90 मिलियन डॉलर जो है ये नॉन सॉवरेन लोन रहेगा। उसके अलावा ये जो लोन है इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा, तो बेंगलुरु में जो भी पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उसको अपग्रेड करना और उसको उसका नवीनीकरण करना, इसलिए ये लोन दिया गया है। इसके अलावा ये लोन दिया है एशियन डेवलपमेंट bank ने, जिसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में। प्रेसिडेंट है मसात्सुगु असाकावा, मेंबर हैं 68 कंट्रीज जिसमें भारत भी शामिल है, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियासठ में। नेक्स्ट news है seventh meeting of India Mongolia joint committee on cooperation held virtually. तभी हाल ही में भारत और मंगोलिया सहयोग पर संयुक्त समिति की सातवीं बैठक आयोजित हुई है। और इस मीटिंग को चेयर किसके द्वारा किया गया है, यानी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है, तो भारत की तरफ से इसकी अध्यक्षता की गई है भारत के external affair minister S Jaishankar ji के द्वारा। और वहीं बात करें मंगोलिया की तरफ से, तो वहाँ पे जो वहाँ के चीफ कैबिनेट सेक्रेटरी हैं mister L Oyun Erdene, okay, mister L Oyun Erdene present रहे, उन्होंने को चेयर किया इस मीटिंग को एस जयशंकर जी के साथ। तो भारत और मंगोलिया के बीच में जो डिप्लोमेटिक रिलेशन इस्टेब्लिश किए गए थे उसके पैंसठ साल पूरे हो गए हैं और इसी पैंसठवीं एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया इस मीटिंग में। उसके अलावा इस ओकेशन पे मंगोलिया द्वारा एक स्पेशल स्टैम्प भी इशू किया गया है जो कि मंगोलिया पोस्ट द्वारा इशू किया गया था।
तो मंगोलिया ने इस पोस्ट को रिलीज़ किया इस ओकेशन पे। उसके अलावा जो भारत का नेशनल मिशन ऑफ मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, इसके अंडर में जो मंगोलियन कांजूर है उसके 108 वॉल्यूम जो हैं प्रिंट होने वाले हैं, हो ही रहे हैं नेशनल मिशन ऑफ मैन्यूस्क्रिप्ट्स के अंडर में। तो भारत ने इन 108 वॉल्यूम में से 25 वॉल्यूम जो हैं ये हैंड ओवर कर दिए हैं मंगोलिया को। किस चीज़ के? मंगोलियन कांजूर के। इसके अलावा दोनों ही कंट्रीज़ ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ मिल के लड़ने में अपने व्यूज़ दिए। उसके अलावा मंगोलिया ने वहाँ पे कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की ख़रीदारी की बात की कि मंगोलिया भारत से कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन खरीदेगा। मंगोलिया की कैपिटल है उलान बातार, प्रेसिडेंट हैं खाल्तमागिन बातुलगा, प्राइम मिनिस्टर हैं उखनागिन खुरेलसुख और करेंसी है टोगरोग। नेक्स्ट न्यूज़ है Nirmala Sitharaman released smuggling in India report 2019-20। तो अभी हाल ही में भारत की जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट 2019-20 जारी की है। तो अभी 4 दिसंबर को जो डायरेक्टरेट ऑफ रिवेन्यू इंटेलिजेंस है यानी कि डीआरआई, उसका तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया जा रहा था, जिसे अटेंड किया भारत की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने और उसी दिन पे उन्होंने जारी किया है स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट 2019-20। ओके, तो जो डीआरआई है ये जो सबसे बड़ी भारत की एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, ओके, जो कि स्मगलिंग के अगेंस्ट में काम करती है और ये काम करती है सीबीआईसी के अंडर में। ओके, सीबीआईसी क्या है? Central board of indirect taxes and custom. और ये जो रिपोर्ट है स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट 2019-20, इसमें क्या-क्या चीज़ कवर की गई हैं? तो अलग-अलग तरह की जो फ्रॉड्स और स्मगलिंग चल रही हैं भारत में, उन चीज़ों को इसमें कवर किया गया है, जैसे कि जो गोल्ड की स्मगलिंग होती है, फॉरेन करेंसी की स्मगलिंग, उसके अलावा नारकोटिक्स, ड्रग्स, सिक्योरिटी, इन्वायरमेंट और कमर्शियल फ्रॉड्स। तो ये सारी चीज़ें कवर की गई हैं स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट 2019-20 में। नेक्स्ट है Dharmendra Pradhan has represented India at seventh I E F I G U ministerial gas forum. Dharmendra Pradhan ji ने सातवें आई ई एफ आई जी यू मंत्री स्तरीय गैस फोरम में भारत का प्रतिनिधित्व किया है। तो जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं ये कौन है? धर्मेंद्र प्रधान जी भारत के पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के यूनियन मिनिस्टर हैं। ओके, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस के यूनियन मिनिस्टर हैं। और ये जो कॉन्क्लेव है इसकी थीम रखी गई थी towards recovery and shared prosperity, natural gas opportunities for a sustainable world. Okay, theme जरूर याद रखिएगा। इसके अलावा जो फोरम है इसमें आपको दो टर्म दिख रहे होंगे, एक आई ई एफ एक आई जी यू. तो ये क्या है? तो आई ई एफ का मतलब है इंटरनेशनल एनर्जी फोरम और आई जी यू का मतलब है इंटरनेशनल गैस यूनियन। ओके, इसके अलावा ये जो फोरम है इसे मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर में आयोजित किया गया था और इसे होस्ट भी कुआलालंपुर के द्वारा ही किया गया है, यानी मलेशियन गवर्नमेंट ने होस्ट किया है इस फोरम को।
और ये जो फोरम है इसका इनॉग्रेशन किया है मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर मोहिदीन यासिन ने। ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि सबसे पहले तो जो ग्लोबल गैस मार्केट है उसको इवोल्यूशन करना, उसका विकास करना, उसको सपोर्ट करना। दूसरी चीज़ ये कि जो भी गैस मार्केट के क्षेत्र में नई नई एनर्जी पॉलिसीज़ आ रही हैं, एडवांस्ड जो भी बिजनेस स्ट्रेटजीज आ रही हैं, उन चीज़ों को देखना। उसके अलावा जो नए नए नेचुरल गैस मार्केट हैं उनको एक्सप्लोर करते रहना। इसके अलावा गैस मार्केट्स के लिए एक अच्छा भविष्य बनाना। नेक्स्ट है Anita Anand book the patient assassin has won history literary prize of United Kingdom. Anita Anand की पुस्तक द पेशेंट असासिन ने ब्रिटेन का इतिहास साहित्य पुरस्कार जीता है। तो ये एक आप फोटो में देख सकते हैं, ये है अनीता आनंद और ये है इनके द्वारा लिखी गई किताब पेशेंट असैसिन। ओके, तो ये जो अनीता आनंद है ये एक ब्रिटिश इंडियन जर्नलिस्ट हैं और उसके साथ ही ऑथर हैं और इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है patient assassin a true tale of massacre revenge and the Raj. Okay, इस बुक में मेन कवर क्या किया गया है तो जो 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर में, तो वहाँ पे इसकी स्टोरी बताई गई है कि किस तरह से एक यंग मैन जो है इस जलियांवाला बाग में फंस जाता है। ओके, तो उसी यंग मैन के ऊपर ये स्टोरी लिखी गई है और इसी कारण से ये जो बुक है इसे सेलेक्ट किया गया है history literary prize in the UK award के लिए। नेक्स्ट है योगी आदित्यनाथ लॉन्चेस मेरा कोविड केंद्र मोबाइल एप्लीकेशन। योगी आदित्यनाथ जी ने मेरा कोविड केंद्र मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। तो अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ जी, उन्होंने लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश में एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है मेरा कोविड केंद्र। और इस ऐप का काम क्या होगा तो जो भी पर्सन इसे यूज़ करेगा तो उसके आसपास के पाँच किलोमीटर के रेडियस में उसे जो भी वहाँ पे कोविड टेस्ट सेंटर हैं उसके आसपास के, उनका इन्फॉर्मेशन इस ऐप के थ्रू मिल जाएगा। तो ये इनिशिएटिव लिया गया है ऐसे लोगों के लिए जो कि खुद को वायरस से बचाना चाहते हैं और अपना टेस्ट कराना चाहते हैं, तो इस ऐप का वो यूज़ करके अपने आसपास के कोविड सेंटर के बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के हर एक डिस्ट्रिक्ट में फ्री टेस्टिंग फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल है। उसके अलावा जो वहाँ पे प्राइवेट लैब्स हैं उनके लिए भी रेट फिक्स कर दिया गया है। दूसरी चीज़ ये कि अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश भारत का पहला स्टेट बन गया है जहाँ पे लगभग दो करोड़ से भी ज़्यादा ऊपर कोविड टेस्ट कराए जा चुके हैं। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, कैपिटल है लखनऊ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। और आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश के साथ ही साथ मध्य प्रदेश के भी गवर्नर हैं। नेक्स्ट है Axis bank launches Axis bank Rupee Fi business credit card for MSMEs. तो अभी हाल ही में एक्सिस bank ने जो एमएसएमईज हैं यानी कि micro small and medium enterprises, उनके लिए Axis bank Rupee Fi business credit card launch किया है। और इसका नाम Rupee Fi business credit card क्यों है? क्योंकि ये जो कार्ड है इसे एक्सिस bank के द्वारा लॉन्च किया गया है रूपी फी और वीज़ा के साथ पार्टनरशिप में, इसीलिए इसका नाम है Axis bank Rupee Fi business credit card.
तो इस कार्ड की फैसिलिटी पाने के लिए जो ज्वाइनिंग फ़ी है ये एक हज़ार रुपये रखी गई है। इसके बाद इसमें कोई भी एनुअल फ़ी नहीं होगा और इसके जो शुरू के इक्यावन दिन हैं इस कार्ड के, ये बिल्कुल भी पूरी तरह से इंटरेस्ट फ्री होंगे, कोई भी इसमें ब्याज नहीं लगेगा। उसके अलावा ये जो कार्ड है इसका जो एवरेज क्रेडिट लिमिट रखा गया है ये एक लाख रुपए से दो लाख रुपए पर मंथ के बीच में रखा गया है और ये मेनली लॉन्च किए गए हैं जो एम एस एम ईज़ हैं, छोटे मोटे बिजनेस हैं उनके लिए। बात करें एक्सिस bank की तो ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर bank है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। एमडी और सीईओ हैं अमिताभ चौधरी जी। टैगलाइन है बढ़ती का नाम ज़िंदगी। ओके, कई बार एग्जाम में आपसे टैगलाइन पूछ लेता है, खास करके bank एग्जाम में, तो टैगलाइन जरूर याद रखिएगा। टैगलाइन है एक्सिस bank की, बढ़ती का नाम ज़िंदगी। और जो रूपी फ़ी है यहाँ के को फाउंडर और सीईओ हैं अनुभव जैन और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में। नेक्स्ट news है John Abraham becomes PETA India's person of the year 2020। John Abraham PETA India के पर्सन ऑफ द ईयर 2020 बने हैं। तो अभी हाल ही में जो पेटा है, पेटा का फुल फॉर्म होता है people for ethical treatment of animals. तो जो पेटा का इंडिया का पार्ट है पेटा इंडिया, उन्होंने जो बॉलीवुड एक्टर जॉन अब्राहम को चुना है पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में। तो इन्हें अवार्ड दिया क्यों गया है? तो ये अवार्ड इन्हें दिया गया है इनकी एक्टिविटीज़ के लिए, जो कि ये एनिमल राइट्स यानी जानवरों के अधिकार के लिए लड़ते हैं और उनके खिलाफ होने वाले अत्याचार के खिलाफ अपनी आवाज़ उठा उठाते हैं। तो इस कारण से इन्हें पेटा इंडिया ने पर्सन ऑफ द ईयर 2020 के रूप में चुना है। तो अब समय है आज के क्विज का। आज के क्विज का क्वेश्चन है which state government has launched a Abhayam app for a safety of women travelling by auto and taxis. किस राज्य सरकार ने ऑटो और टैक्सी से यात्रा करने वाली महिलाओं की सुरक्षा के लिए अभयम ऐप लॉन्च किया है? ओके, कौन सा ऐप? अभयम। तो मेक श्योर इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में। आइए देखते हैं कल का क्वेश्चन। कल मैंने आपसे पूछा था which bank has become first to launch fully digital cardless EMI facility. पूरी तरह से डिजिटल कार्डलेस ईएमआई सुविधा शुरू करने वाला कौन सा bank पहला bank बना है? तभी हाल ही में आईसीआईसीआई bank ने fully digital cardless EMI facility शुरू की है और ये भारत का पहला bank बन गया है पूरी तरह से digital cardless EMI facility launch करने वाला। किस bank ने लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई bank. तो ये थे आज के important current affairs. I hope आपको यूजफुल लगे होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उसके अलावा अगर आपको रिवीजन के लिए आज के वीडियो का पीडीएफ या MP3 file चाहिए तो उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ पे विजिट करके डाउनलोड कर सकते हैं।